Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे pregnancy में जो लेवल वन अल्ट्रासाउंड होता है, जिसे हम nt scan भी कहते हैं, अगर उसमें Nasal Bone प्रेजेंट ना हो या फिर Nasal Bone अपीयर ना हो तो हमें क्या करना चाहिए और पेरेंट्स को इसके लिए कितना डरने की ज़रूरत होती है। तो nt scan टेस्ट जो होता है उससे पता चलता है कि Nasal Bone बनी है या नहीं बनी है। इसमें मेनली Nasal Bone और गर्दन के पीछे का जो पानी है वो चेक किया जाता है। pregnancy का जो बारहवां और या तेरहवां वीक होता है वो nt scan करवाने का बेस्ट टाइम होता है। इसमें नाक की जो हड्डी होती है बेबी की वो दिखाई देना ज़रूरी होती है। अगर ये प्रेजेंट ना हो तो सबसे पहले रीज़न ये हो सकता है कि कहीं जो हमारा बेबी है उसमें कोई क्रोमोसोमल प्रॉब्लम तो नहीं है, और इसका सीधा संबंध डाउन सिंड्रोम से हो सकता है। डाउन सिंड्रोम यानी कि क्रोमोसोम 21 का दो की जगह तीन होना, यानी कि जो क्रोमोसोम 21 है वो दो की जगह तीन होता है। इसी तरह से जो क्रोमोसोम 18 है वो तीन कॉपी में होना, या फिर क्रोमोसोम 13 भी दो की जगह तीन कॉपी में होना, तो भी नाक की हड्डी जो है वो एब्सेंट हो सकती है। हमारे शरीर में तेईस जोड़ी क्रोमोसोम होता है। लगभग 60% बच्चों में जिनको डाउन सिंड्रोम होता है उनकी इस स्कैन में Nasal Bone जो है वो प्रेजेंट नहीं होती है। कभी-कभी 20 में से एक बच्चे या नॉर्मल बच्चे में भी Nasal Bone एब्सेंट पाई जाती है। अगर ऐसा हो तो हमें पता लगाना होता है कि बेबी नॉर्मल है या नहीं। अगर ऐसा हो तो एंटी की मात्रा अधिक होती है। nt scan में अगर Nasal Bone एब्सेंट है तो उसके आगे भी टेस्ट किए जाते हैं। इसके लिए मदर की एज देखी जाती है। अगर मदर की एज ज़्यादा है तो रिस्क भी ज़्यादा होता है। अगर एंटी में Nasal Bone नहीं है तो एनआईपीटी टेस्ट किया जाता है, जिसकी एक्यूरेसी 95% है। इसमें मदर का ब्लड का सैंपल लिया जाता है। इसके लिए बेबी के ब्लड सेल्स जो प्लेसेंटा के थ्रू माँ के सर्कुलेशन में होते हैं उन्हें निकालकर क्रोमोसोम की स्टडी की जाती है, पर इसकी एक्यूरेसी जो है वो 90% ही है। इसके अलावा एक और टेस्ट किया जा सकता है जिसका नाम है नीडल टेस्ट। नीडल टेस्ट हम करवा सकते हैं, लेकिन इसकी श्योरिटी भी 100% नहीं है। 100% श्योरिटी के लिए एक टेस्ट किया जाता है जिसे एमनियोसेंटेसिस टेस्ट कहते हैं, लेकिन उसमें 2% अबॉर्शन होने का भी रिस्क होता है। इस टेस्ट के लिए बेबी के आसपास जो फ्लूइड होता है और बेबी उसमें तैर रहा होता है उसे लेकर लैब में टेस्ट किया जाता है। उसमें बेबी के सेल्स होते हैं और हमें क्लियर हो जाता है कि बेबी कैसा है, क्योंकि हमारे जो सारे क्रोमोसोम का टेस्ट होता है। अगर इस टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आए तो बेबी में डाउन सिंड्रोम हो सकता है, अदरवाइज़ बेबी ठीक है। अगर nt scan में Nasal Bone ना आए तो 16 वीक तक वेट किया जाता है। अगर 16 वीक में नाक की हड्डी दिखाई दे तो भी हाई रिस्क होता है, क्योंकि जो स्पेसिफिक टाइम था उसमें Nasal Bone absent थी। इस तरह से ये सारे टेस्ट करवा के हम पता कर सकते हैं कि हमारा बेबी ठीक है या नहीं, और हम सही टाइम पे ये डिसीज़न भी ले सकते हैं कि हमें आगे क्या करना है। डॉक्टर्स भी ये पेरेंट्स पे ही छोड़ते हैं कि उन्हें क्या डिसीज़न लेना है, क्योंकि आज से कुछ साल पहले ये सारे टेस्ट नहीं थे तो हमें पता नहीं चलता था कि हमारा बेबी जो है वो हेल्दी है या नहीं। लेकिन अब ये सारे टेस्ट हैं तो हमें अपने डॉक्टर के कहे अनुसार ही सारे टेस्ट करवा लेने चाहिए, जिससे कि हमारा जो होने वाला बेबी है वो हेल्दी हो। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.